बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हॉर्टिकल्चर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट PATTOKI से आपका भाई Abrar Hussian। तो आज की दोस्तों जो मेरी वीडियो है ये है स्नेल के ऊपर। स्नेल एक छोटा सा गोल सा जानदार होता है जो कि हमारे जो पौधे होते हैं इंडोर आउटडोर उनकी जो लीव्स होते हैं उनको वो खाता है। जब उनको खाएगा तो पौधे की ग्रोथ भी अच्छे से नहीं होगी और जो हमारा प्लांट है वो हैप्पी नहीं रहेगा, ठीक है, डिप्रेस डिप्रेस रहेगा। मैं आपको वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक दफ़ा आपको चाहता हूँ कि घोंघे की जो तस्वीर है वो लाइव आपके साथ शेयर करूँ। तो दोस्तों ये है वो घोंघा जो हमारे इंडोर या आउटडोर प्लांट्स होते हैं उनके ऊपर चढ़ जाता है, ठीक है, और चढ़ के उसके जो पत्ते होते हैं उसको खाता है। जब पत्ते खाएगा तो पौधे की ग्रोथ कहाँ से होगी, ठीक है। ये फ्रेश कोम्पलें इसकी पसंदीदा ग़िज़ा है, ठीक है। अब देखें जी, मैं यहाँ पे आपको अटैक दिखाना चाहूँगा जो घोंघे ने कैक्टस के पौधों के ऊपर अटैक किया हुआ है। ये देखें जी, ये एक पौधा है, इसको आप देखें जी कितने घोंघे जो चिमटे हुए हैं, ठीक है जी। ये देखें, एक दो तीन चार पाँच छः इसको यार घोंघे जो इस टाइम चिमटे हुए हैं, इसको अपनी ग़िज़ा का हिस्सा बना रहे हैं पौधे को, ठीक है जी। हत्ता कि ये कांटों वाला पौधा है, इसको भी ये नहीं छोड़ता, तो सोचें कि ये मनी प्लांट का क्या हाल करेगा। तो अब मैं आपको ये बताऊंगा कि आपके घर में घोंघा कहाँ से आया, ठीक है, और अगर आ गया है तो आप इसे बचाव किस तरह अख्तियार करेंगे, ठीक है, और इसकी जो पसंदीदा जगह हैं वो आप कौन सी हैं, वो कहाँ से आपको मिलेगा अगर आप घोंघे का शिकार करना चाह रहे हैं तो। बेसिकली होता यह है कि जब आप किसी नर्सरी से कोई पौधा ख़रीद के लेके आते हो तो उस पौधे के अंदर एक आधा घोंघा भी साथ में आपको फ्री में मिलता है, ठीक है जी। घोंघे की आप जो प्राइस होती है वो नर्सरी वाले को तो नहीं देते, लेकिन वो साथ में आपको एक घोंघा फ्री दे देता है। घोंघा अब आता किस तरह है, या तो घोंघा जो हमारा पौधा होता है उसके पत्तों के अंदर होता है, या जो गमले गमले की जो दीवार होती है वहाँ पे होता है, ठीक है जी। ये इसकी जो पसंदीदा जगह हैं वो है नमी वाली, जहाँ पे नमी होगी वहाँ पे घोंघा ज़रूर होगा। घोंघा नहीं होगा तो घोंघे के कोई ना कोई बच्चा वहाँ पे आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। और ये आपके पौधे को खाना स्टार्ट कर देगा। इसके जो खाने की टाइमिंग है ये स्टार्ट होती है शाम से, जैसे ही सूरज ढलता है, सूरज ढलता है और ये अपनी जो कार्रवाई का आगाज़ करता है, बड़े ही आराम से टहलता हुआ बाहर निकलता है और आपके पौधे के ऊपर बिस्मिल्लाह पढ़ के धावा बोल देता है, ठीक है। देखिए जी, ज़िंदा मिसाल मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे ही दिन था, सूरज की गर्मी थी, घोंघा साहब छुपे हुए थे। अब जैसे ही सूरज ढल चुका है, शाम के छः बज गए हैं, जो दर्जा हरारत है वो कम हुआ है, तो घोंघा बड़े आराम से निकला है बाहर, ठीक है जी। जैसे ही बाहर निकल रहा है, बाहर आके ये किसी न किसी पौधे के ऊपर अटैक करेगा, अपना पेट भरेगा और सुबह होने से पहले पहले, ठीक है। ये देखें जी, अब मूव कर रहा है, और ये इतना चलाक जानदार है, जैसे ही आप इसको टच करेंगे तो ये वहाँ पे ही रुक जाएगा। ये देखें जी, ये मैंने इसको टच किया, ये जो इसने अपना आप होता है, ये कछुए की तरह अपने आप को इस शेल के अंदर छुपा लेता है, ठीक है जी। और साबित ये कराता है कि ये अल्लाह पाक की तरफ से बनाया हुआ कोई मोती है और जानवर नहीं है, ठीक है जी। जहाँ पे नमी होगी, देखें जी यहाँ पे नमी थी, पानी था, ठीक है, और यहाँ पे जो घोंघा साहब थे इन्होंने अपना अटैक है वो स्टार्ट कर दिया, ठीक है। अब देखें, ये देखें शाम हो चुकी है, ये जो घोंघे हैं, ठीक है, घोंघा साहब ये भी अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां हैं कार्रवाई डालने के लिए। एक घोंघा ये देखें, अगर ये जैसे जैसे शाम ढलेगी, आप रात को आते हैं तकरीबन नौ दस बजे नर्सरी के अंदर, तो ये आपको जो आपकी ये जिसको आप कहते हैं ना जी चलने के लिए जो हमारे ये ट्रैक बने होते हैं, इनके ऊपर बेबहा मकदार में आपको नज़र आएंगे। तो ये तो हो गया तरीक़ेकार ये जी। तो दोस्तों घोंघा मैंने आपको दिखा दिया हुआ है। अपनी जो जहाँ पे वो छुपा होता है, छुपने के बाद जो उसका शाम के टाइम सफ़र स्टार्ट होता है, ठीक है जी, शिकार आपने जो शिकार की जानब जिस इसके जो शिकार हैं वो ज़ाहिर बात है पत्ते शत्ते ही हैं, ठीक है जी, उनकी तरफ जो इनका सफ़र होता है वो भी मैंने आपको दिखाया है, कहाँ पे ये पाया जाता है और किस तरह इसको नमी नमी में ये सर्वाइव करता है। अगर नमी ना होगी तो ये मर जाएगा, ठीक है। नमी और अंधेरा छाँव, इसको घनी जो छाँव होती है दरख्तों के जो कहते हैं ना जी तने वगैरह मुड होते हैं, ठीक है, उनके ऊपर ये उनके नीचे पाया जाता है, ठीक है। अच्छा, अब तो ये बातें तो सारी हो गई, अब ये खाता किस तरह है, इसका कोई अटैक किया हुआ, कोई चीज़, कोई शिकार जिसको इसने अटैक किया हो, तो वो भी आपके साथ शेयर कर। ये देखें मेरे भाई, इसकी जो पसंदीदा ग़िज़ा है वो है मनी प्लांट। मनी प्लांट को तो ऐसे ही ये खाता है ना जैसे सवाब का काम होता है। ये देखें, अब ये जो पत्ते हैं मनी प्लांट के, ये इसका शिकार है स्नेल के। इतने बड़े बड़े जो ये सुराख है ये इसके अंदर कर देता है, ठीक है, जो ये घोंघा होता है। तो अब आपने इसका इलाज किस तरह करना है भाई, सिंपल इसका इलाज ये है, ठीक है जी। ये एक जो मेडिसिन आपको सामने नज़र आ रही है, ये टास इसका नाम है, कांजो की मेडिसिन है, तो कांजो इसकी कंपनी का नाम है, मोलीसाइड है। ये मेरे भाई आपने इस्तेमाल करनी है, ठीक है। ये देख लें जी, गौर से देख लें, ये आपने इस्तेमाल करनी है। लेकिन इस्तेमाल कब करनी है ये भी एक टेक्निकल बात है। ये मेरे भाई आपने पहले अपनी ज़मीन को वाटर दे देना है, ठीक है। अगर कोई नर्सरी वाले हज़रात हैं तो अपनी नर्सरी को पानी दें। पानी देने के बाद जब आपकी नर्सरी बदतर हालत में आ जाए, बदतर हालत से मुराद ये कि आपकी जो ज़मीन है ये फुल ड्राई ना हो, इसके अंदर हल्का हल्का मॉइस्चराइज़र हो, नमी हो, ठीक है जी। जैसे कि आप ये सरफेस देख रहे हैं, ठीक है जी, ये जो सरफेस है अब ये बिल्कुल भी खुश्क नहीं है, ये बदतर हालत में है, ठीक है, इसके अंदर हल्की हल्की नमी मौजूद है, ठीक है। तो अब आपने इसको शाम के वक्त, दोपहर में नहीं बिखेरना, ठीक है जी। शाम के वक्त आप क्या करेंगे, आप इसका हल्का हल्का सा छट्टा लगा देंगे। ये देखें, ऐसे मुख्तलिफ़ जगहों पे ऐसे थोड़ी थोड़ी मिकदार में ये बिखेर देंगे। ठीक है जी। ये भी मैंने मेडिसिन बिखेरी है। ये हल्के या लाइट ब्लू कलर की होती है। ठीक है, जब आप इसको बिखेरेंगे तो क्या होगा, इसके अंदर से एक स्मेल निकलती है, जो कि एक मखसूस स्मेल है, जो इसको अपनी तरफ, घोंघे को अपनी तरफ राग़िब करती है। अब घोंघा इसके पास आएगा, इसको आके खाएगा। इसको जब वो खाएगा तो बेसिकली ये एक जहर है, तो घोंघा इसका शिकार होगा और मर जाएगा। ठीक है जी, ये तरीक़ेकार आप अपनाएं। अच्छा जी, अब ये दवाई जो आप अगर जो नर्सरी वाले हैं वो तो अफोर्ड कर सकते, जो नर्सरी वाले दोस्त हैं वो तो ये मेडिसिन ले सकते हैं, अफोर्ड कर सकते हैं। ये पंद्रह सौ का गालबन आई थिंक पंद्रह सौ या दो हज़ार के करीब इसकी जो मार्केट वर्थ है, क्योंकि ये जो एक पैक होता है ये एक एकड़ के लिए काफ़ी होता है। ठीक है जी, ये तो नर्सरी वालों ने तो इस्तेमाल कर लिया। अब जो गार्डनर जो हमारे घरों में लोग देख रहे हैं हमारी वीडियो को, ज़ाहरी बात है उनके घरों में भी तो घोंघे मौजूद हैं, वो अपने घोंघे किस तरह ख़त्म करें। ठीक है मेरे भाई, आपने जाना है किसी गार्डन शॉप के ऊपर। ठीक है, गार्डन शॉप से ये आपको छोटी पैकिंग में तकरीबन डेढ़ सौ या दो सौ या ढाई सौ के रुपए की पैकिंग में आपको ये मिलेगी, वो आप इसको बिखेर सकते हैं। अब गार्डन शॉप अगर कोई आपके नज़दीक तरीन है तो आप वहाँ से ले लें, अगर आपके नज़दीक तरीन नहीं है तो बागो बहार गार्डन शॉप शॉप PATTOKI, ठीक है जी, वहाँ से आप ले सकते हैं। उनका नंबर मैं अंदर बोल देता हूँ, zero three double one one three one four one three one four triple one, zero तीन सौ ग्यारह तेरह चौदह एक सौ ग्यारह उनका नंबर है। आप उनको कॉल करें, वो आपको ऑनलाइन ये जो मेडिसिन है डेढ़ सौ या दो सौ या गालबन कितने की भी है, ये आप उनसे जो कीमत है वो कंफर्म कर लें। इंशाल्लाह आपके जो घर में घोंघों का ख़ात्मा हो जाएगा और आपके जितने भी प्लांट्स हैं ये हेल्दी हो जाएंगे। तो मेरे भाइयों, दोस्तों, बहनों, अगर आपको जो मेरी वीडियो आपने देखी है घोंघे से रिलेटेड, ठीक है, पसंद आई है तो काइंडली मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अच्छे अच्छे से कमेंट करें। अगर किसी किस्म का जो सवाल आपके ज़हन में रह रहा हो तो आप अपने भाई को नीचे कमेंट करें, इंशाल्लाह आपका जो भाई है उस आपके जो क्वेश्चन का आंसर ज़रूर देगा। तो अपनी दुआओं के साथ अपने भाई को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। Pakistan ज़िंदाबाद।